Hello everyone, welcome to my YouTube channel accountancy by Akash Kaushik. आज की वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे TS Grewal के बुक के क्वेश्चन। इससे पहले हम क्वेश्चन नंबर 9 तक कवर कर चुके हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 10 से। इसके अंदर कौन से टॉपिक्स इंक्लूड हैं वो हम देख लेते हैं। तो हेडिंग है interest on loan to the firm by partner and loan by the firm to partner, यानी कि फर्म भी लोन देता है पार्टनर को, तब किसा, कैसा इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा, कितना किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, और पार्टनर ने फर्म को दिया था तो कैसे होगा, वो दोनों ही चीज़ इसके अंदर आ जाएंगी। क्वेश्चन नंबर 10 के अंदर हमें यह दिया गया है कि अखिल और बिमल पार्टनर्स हैं थ्री रेशियो टू में। Akhil gave loan to the firm, यहाँ पर एक पार्टनर ने लोन दिया है किसको, फर्म को, 1 लाख रुपए। और ये लोन कब दिया है, 1 अक्टूबर को लोन दिया है। ऑन द सेम डेट, यानी कि 1 अक्टूबर की ही बात चल रही है। फर्म ने लोन दिया बिमल को। बेटा क्वेश्चन के अंदर पहले केस में अखिल नाम के पार्टनर को, अखिल नाम के पार्टनर ने फर्म को पैसा दिया है लोन के तौर पर 1 लाख रुपए 1 अक्टूबर को। ऑन द सेम डेट मतलब एक ही अक्टूबर को फर्म ने दूसरे पार्टनर को लोन दिया है 1 लाख रुपए का। They do not have an agreement as to interest. बेटा एग्रीमेंट नहीं है। अब एग्रीमेंट नहीं है तो आपको पता है अगर पार्टनर ने हमें पैसा दे रखा है तो हम उसको इंटरेस्ट भरेंगे 6%। बट अगर इंटरेस्ट फर्म ने पार्टनर को दे रखा है, अगर फर्म से इंटरेस्ट चार्ज करना है तो, तो हो जाएगा, पार्टनर आराम से कर लेगा। बट अगर पार्टनर से पैसा इंटरेस्ट का लेना है लोन के ऊपर तो हम लोग नहीं ले सकते विदाउट पार्टनरशिप डीड। ठीक है। Akhil had also given his pro-, uh, personal property for the firm's godown at the monthly rate of rupees 5,000. फिर दे रखा है फर्म अर्न प्रॉफिट, फर्म को प्रॉफिट है 1,03,000 बिफोर अबव एडजस्टमेंट। ऊपर की कोई भी एडजस्टमेंट करने से पहले फर्म ने कितना प्रॉफिट कमाया है, 1,03,000। Show the distribution of profit for the year. बड़ा आसान सा है, जितना प्रॉफिट है उसमें से सारे एक्सपेंस को लेस कर देंगे, हमारे पास आ जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 10। ठीक है, तो यहाँ हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 10 स्टार्ट करेंगे, सॉल्यूशन नंबर 10। तो सॉल्यूशन में लिखा जाएगा सबसे पहले तो ये पार्टनर के नाम क्या हैं, अखिल और बिमल। ठीक है, दो पार्टनर्स हैं, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है थ्री रेशियो टू। तो ये दो पार्टनर्स दिए गए हैं। फिर जो प्रॉफिट था पहले वो लिखेंगे, प्रॉफिट बिफोर एडजस्टमेंट। प्रॉफिट हरदम बिफोर एडजस्टमेंट ही होता है, प्रॉफिट बिफोर एडजस्टमेंट्स।
तो प्रॉफिट कितना था? वन लाख थ्री थाउजेंड। तो यहाँ लिखेंगे one lakh three thousand. Profit लिख दिया। प्रॉफिट में से सारे एक्सपेंस को लेस कर देंगे, जैसे कि रेंट था, माइनस क्या लिखेंगे, रेंट पेड टू अखिल, या सिर्फ रेंट लिखकर भी छोड़ सकते हैं आप, पेड टू अखिल। अखिल को कितना रेंट पे करना है, तो वहाँ क्वेश्चन में दिया गया था कितना है, फाइव थाउजेंड मंथली है। साल में कितने महीने होते हैं बेटा, बारह महीने। तो अगर अखिल को फाइव थाउजेंड मंथली रेंट भरा जा रहा है और महीने कितने होते हैं साल में, बारह, तो साल भर का कितना रेंट हम अखिल को पे करेंगे, फर्म कितना पे करेगा, सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, आगे और क्वेश्चन में दिया गया था, क्या दिया गया था, लोन। बेटा यहाँ लिखेंगे, माइनस करेंगे इंटरेस्ट ऑन, फर्म ने जो पार्टनर से लोन ले रखा है, किससे, अखिल से, उसके ऊपर क्या भरना पड़ेगा, इंटरेस्ट भरना पड़ेगा, इंटरेस्ट ऑन अखिल्स लोन। अब अखिल से लो, लोन लिया हुआ था, उसके ऊपर अखिल से लोन कितना हुआ लिया हुआ था बेटा, एक लाख रुपए का। लोन इंटू में रेट इंटू में टाइम, रेट कितना है सिक्स परसेंट, और टाइम, क्या टाइम पता है, बिल्कुल जी एक अक्टूबर, अक्टूबर के बाद मार्च तक बेटा कितने महीने होंगे, सिक्स मंथ, एवरेज के लिए ट्वेल्व से डिवाइड कर दिया। सॉल्व करेंगे तो हम लोग कितना इंटरेस्ट भरेंगे, थ्री थाउजेंड। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा कितना, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़। ये क्या आ गया हमारा, जो हमारा प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा, कितना आ गया, फोर्टी थाउजेंड। ठीक है, अब ये फोर्टी थाउजेंड डिस्ट्रीब्यूट तो होगा, किसके बीच में डिस्ट्रीब्यूट होगा, पार्टनर्स के बीच में। पार्टनर्स कौन है, अखिल और बिमल है। अखिल और बिमल के बीच में तो ये डिस्ट्रीब्यूट होगा, किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा, जिस रेशियो में ये प्रॉफिट शेयर कर रहे थे, यानी कि थ्री रेशियो टू में इस प्रॉफिट को शेयर किया जाएगा। वही अपना पुराना काम करेंगे बेटा, अखिल्स शेयर ऑफ प्रॉफिट, फिर नीचे लिखा गया, लिखा जाएगा बिमल्स शेयर ऑफ प्रॉफिट। ठीक है, अब प्रॉफिट फर्म का कितना था, फोर्टी थाउजेंड, जो फर्म का प्रॉफिट था दोनों पार्टनर्स के आगे लिख दिया जाएगा। इसमें अखिल का शेयर कितना है, थ्री अपॉन में total, three over five. Bimal का शेयर कितना है, टू अपॉन में टोटल, टू अपॉन में फाइव। यहाँ कितना आएगा, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। यहाँ कितना आ जाएगा, सिक्सटीन थाउजेंड। ठीक है।
अब बच्चों दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि सर क्वेश्चन के अंदर बाकी सब चीज़ तो ठीक है, आप एक चीज़ भूल गए, जो इंटरेस्ट हमें पैसा, इंटरेस्ट का पैसा हमें विमल से लेना था वो तो आपने दिखाया नहीं। बेटा ध्यान दें, क्वेश्चन में दिया गया था कि पार्टनरशिप डीड साइन नहीं की गई है, तो विदाउट पार्टनरशिप डीड क्या होता है, in the absence of partnership deed Akhil से बेटा हम कितना इंटरेस्ट, अखिल को इंटरेस्ट कितना भरेंगे, सिक्स परसेंट उसको पे करेंगे। Interest on loan will not be charge from Bimal, और जो हमने विमल को लोन दिया हुआ था एब्सेंस ऑफ पार्टनरशिप डीड के हिसाब से हम अगर हमने किसी पार्टनर को लोन दिया हुआ है तो हम विदाउट पार्टनरशिप डीड हम उससे इंटरेस्ट चार्ज नहीं कर सकते उस लोन के ऊपर। ठीक है, अब करेंगे question number eleven. Question number eleven, तो क्वेश्चन नंबर आप इलेवन देख रहे हैं, यहाँ क्या दिया गया है, तो दिया गया है कि निर्मल और पवन पार्टनर्स हैं थ्री टू में, firm had given loan to firm Pawan. तो बेटा यहाँ पे फर्म ने एक पार्टनर को लोन दिया कितने का, फाइव लाख रुपीज़ का, एक अप्रैल दो हज़ार बाईस को। Interest was to be charge at the rate ten percent. जो पवन को फर्म ने पैसे दिए हैं बेटा उसके ऊपर इंटरेस्ट किस रेट से चार्ज किया जाएगा, दस परसेंट के हिसाब से। Firm took loan of rupees two lakh from Nirmal, तो फर्म ने लोन लिया है किससे, निर्मल से लोन लिया है, वो भी एक अक्टूबर को। तो पवन को पैसे दिए हैं एक अप्रैल को और निर्मल से पैसे दो लाख रुपए लिए हैं एक अक्टूबर को, दोनों की डेट अलग है। Before giving effect the above, above ऊपर जो भी है उसको इफेक्ट देने से पहले फर्म को क्या हो गया बेटा, लॉस हो गया, कितने का, दस हज़ार रुपये का। Determine the amount transfer to profit and loss appropriation account, तो हमें बताना है कि क्या अमाउंट हम प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में ट्रांसफर करेंगे। तो सबसे पहले प्रॉफिट हुआ या लॉस उसको लिखा जाएगा। स्टार्ट करते question number eleven. Solution number eleven, तो यहाँ लिखेंगे क्या, loss for the year before adjustment. हमें दिया गया है लॉस किसका, पूरे साल भर का लॉस दिया गया, loss for the year before adjustment दे दिया गया है कितना, टेन थाउजेंड का। तो लॉस हो गया था टेन थाउजेंड का, लॉस है तो ब्रैकेट में लिखेंगे, ब्रैकेट का मतलब होता है माइनस। क्वेश्चन में दिया गया था क्या, पवन को फर्म ने पैसा दे रखा है बेटा लोन का, तो उससे इंटरेस्ट चार्ज करेंगे वो दस परसेंट के हिसाब से। अब ये लिखा हुआ था, पार्टनरशिप डीड नहीं होती तो हम चार्ज नहीं कर पाते, पर ये लिखा हुआ था इसलिए इसको चार्ज किया जाएगा। किसको, इंटरेस्ट को। तो लिखेंगे interest on loan received from Pawan. तो पार्टनर पवन से कितना इंटरेस्ट का पैसा रिसीव किया जाएगा, तो पार्टनर को हमने पैसा दिया कितना था, पाँच लाख रुपए, और रेट क्या है बेटा, दस परसेंट। टाइम क्यों नहीं लेंगे, अप्रैल से मार्च तक लेंगे, बारह महीने ट्वेल्व बाय ट्वेल्व करेंगे इसलिए नहीं लेंगे। ये कितना आ जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड। उसके बाद जो हम लोगों ने लोन लिया था दूसरे पार्टनर से यानी कि निर्मल से, तो उसको इंटरेस्ट भरेंगे हम, पे करेंगे। तो interest on loan paid to किसको, निर्मल।
तो लोन कितना था? दो लाख रुपए का लोन था। रेट क्या था? रेट था बेटा छः परसेंट। और टाइम हमें पता है अक्टूबर में था, तो बेटा कितना रहेगा? सिक्स मंथ। तो लोन आगे कितना, जो इंटरेस्ट आगे कितना लोन के ऊपर? सिक्स थाउजेंड। तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमें पता लग जाएगा कि कितनी अमाउंट हम ट्रांसफ़र करेंगे। तो बेटा टेन और सिक्स, सिक्सटीन माइनस करेंगे फिफ्टी में से कितना आ गया? थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ बचे हुए हैं। इस अमाउंट को हम प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में ट्रांसफ़र करेंगे और क्या लिखा जाएगा? Amount of profit transferred to profit and loss appropriation account. ठीक है, अब देखते हैं question number twelve. Question number twelve में क्या दिया गया है कि अंकित भानु चारू पार्टनर्स हैं और प्रॉफिट कैसे शेयर कर रहे हैं? Equally. Two lakh fifty thousand capital है ईच, मतलब तीनों पार्टनर ने टू लाख फिफ्टी थाउजेंड लगाए हैं, अलग अलग लगाए हैं, यानी कि सेवन फिफ्टी इन्होंने इन्वेस्ट किया है बिजनेस में। आगे दिया गया एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस को Ankit and Bhanu gave loan, यानी दो पार्टनर ने लोन दिया है two lakh fifty thousand each, यानी कि अंकित ने भी फर्म को दो लाख पचास हज़ार रुपये दिए हैं लोन के और भानु ने भी दो लाख पचास हज़ार रुपये दिए हैं। कैसे पता लगा? ईच लिखा हुआ है। Whereas Charu took loan, दो पार्टनर ने फर्म को पैसा दिया है लोन के तौर पर, यहाँ पर एक पार्टनर यानी कि चारू ने फर्म से लोन लिया है कितना? एक लाख रुपये ऑन द सेम डेट, यानी कि सेम ही डेट को ये काम हुआ, यानी कि एक अक्टूबर को ही अंकित और भानु ने फर्म को पैसा दिया और एक अक्टूबर को ही चारू ने फर्म से पैसा लिया है। It, it is, it was agreed among the partners that Charu will not be charge interest, will be charge. यहाँ पे है कि चारू इंटरेस्ट कितना चार्ज करेगी, चारू से कितना चार्ज किया जाएगा इंटरेस्ट? सिक्स परसेंट के हिसाब से। Interest on loan from partners was paid on tenth April, जो लोन पे किया जाएगा कब किया जाएगा? टेंथ अप्रैल को पे किया जाएगा। सेशन एंड कब होता है? थर्टी फर्स्ट मार्च को। आपको जर्नल एंट्री पास करनी है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। स्टार्ट करेंगे सॉल्यूशन नंबर ट्वेल्व। तो सबसे पहले लोन जो लिया गया है, तो पैसा लोन लेंगे तो पैसा आएगा। कब लोन लिया है? अक्टूबर में, तो लिखेंगे ट्वेंटी ट्वेंटी टू अक्टूबर वन, जिस दिन फर्म ने लोन लिया है पार्टनर से। लोन लेंगे तो पैसा आएगा, पैसा आएगा तो वो सीधा बैंक अकाउंट में जाएगा, तो लिखेंगे बैंक अकाउंट डेबिट। जिन पार्टनर से लोन का पैसा मिला है उनका नाम लिखेंगे। किस किस से मिला है? अंकित से मिला है, तो अंकित लोन अकाउंट। और यहाँ लिखा जाएगा दूसरे पार्टनर से भी लिया है, उसका नाम क्या है? भानुस लोन अकाउंट। और दोनों पार्टनर से ढाई ढाई लाख रुपए लिए हैं, तो ढाई लाख रुपए यहाँ अंकित से लिए हैं और ढाई लाख रुपए भानु से लिए। फर्म के पास लोन का पैसा टोटल कितना आ चुका है? फाइव लाख रुपीस। ठीक है, बीइंग करके ट्रांजैक्शन लिखी जाएगी, बीइंग Loan taken from partners, loan taken from partners. उसके बाद उसी डेट को यानी कि अक्टूबर वन को ही हमने लोन का पैसा दिया भी है चारू को, ठीक है। लिखेंगे loan to Charu account debit, तो फर्म की पॉकेट से पैसा जाएगा तो क्रेडिट साइड में बैंक अकाउंट आएगा क्योंकि पैसा जा रहा है टू बैंक अकाउंट। और कितना चारू को लोन दिया फर्म ने, वन लाख रुपीस। बीइंग करके क्या लिखेंगे, being loan given to Charu, being loan given to Charu, ठीक है। उसके बाद लोन लेने देने का सिस्टम हो गया, बट कैलकुलेट भी तो करना है कि भाई अगर लोन हमने लिया है तो हमें उसके ऊपर इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ेगा। तो ड्यू की एंट्री कब होगी, सेशन एंड होगा तभी तो हम कैलकुलेट करेंगे भाई कितना हमारा इंटरेस्ट बनता है लोन के ऊपर, लेना और देना है हमें लोन के ऊपर इंटरेस्ट। मार्च थर्टी वन यहाँ लिखा जाएगा, हमने लोन लिया हुआ है बेटा, ठीक है, तो हमें उसके ऊपर इंटरेस्ट कितना पे करना है वो कैलकुलेट करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल हम। तो यहाँ लिखेंगे interest on loan by partners account debit to Ankit loan, वो लोन है कौन सा बेटा, अंकित का लोन, और टू यहाँ लिखा जाएगा दूसरे पार्टनर का नाम क्या है, भानुस लोन अकाउंट। ये बात क्लियर है आपको। अब अब यहाँ ध्यान देंगे लोन था कितना, वो था ढाई लाख रुपए, ठीक है। तो इसके वर्किंग नोट तैयार करते हैं बेटा। तो ये मैंने जगह छोड़ दी एंट्रीज के लिए, फिर मैं यहाँ पे वर्किंग नोट तैयार कर लेता हूँ। Interest on loan taken by, ये taken from partners by firm, partner से लिया है लोन और फर्म, पार्टनर से लिया है लोन और फर्म ने ये लोन लिया है, तो उसके ऊपर इंटरेस्ट कितना बनेगा। तो इंटरेस्ट ऑन लोन का फॉर्मूला आप लोगों को पता ही है बेटा। इंटरेस्ट ऑन लोन का फॉर्मूला होता है लोन इंटू में रेट इंटू में टाइम, लोन इंटू में रेट इंटू में टाइम। किसी का भी कैलकुलेट कर दें एक ही आएगा, तो हमने लिख दिया लोन, दोनों पार्टनर्स का बेटा लोन है कितना, ढाई लाख रुपए, इंटू में रेट क्या है बेटा, क्वेश्चन की तरफ देखते हैं।
रेट का दिया गया है सिक्स परसेंट, तो यहाँ देखेंगे बेटा सिक्स परसेंट के हिसाब से, ठीक है। और टाइम, टाइम कितना कंसिडर करेंगे वो देखेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पे बेटा लोन लेना और देना सेम डेट का हुआ था, सिक्स मंथ के हिसाब से टाइम को कंसिडर किया जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये आ जाएगा हमारा सेवेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ लिख देंगे जो इंटरेस्ट बनता है लोन के ऊपर वो कितना बन रहा है हर एक पार्टनर से, सेवेंटी फाइव हंड्रेड। यहाँ पर भी लिखा जाएगा seventy five hundred. Total firm को लिए गए लोन पर कितना इंटरेस्ट पे करना है, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ का, ठीक है। इसके बाद अब जो फर्म ने पार्टनर को लोन दे रखा था उसके ऊपर भी तो इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा ना, तो लिखेंगे मार्च थर्टी फर्स्ट, तो यहाँ लिखेंगे चारूस लोन अकाउंट या फिर लोन टू चारू भी आप लिख सकते हैं, Charu's loan account debit to interest on, क्योंकि ये पैसा आएगा, interest on Charu's loan account. बेटा यहाँ बीइंग करके, यहाँ थोड़ा सा बीइंग करके आप इसको फुलफिल कर लेंगे स्पेस को, being interest on loan, interest on loan due to partners, ठीक है। फिर यहाँ पर भी लिख लेंगे being interest on loan due from Charu. तो बेटा चारू से इंटरेस्ट का कितना पैसा चार्ज किया जाएगा वो हम कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ वर्किंग नोट में करेंगे, क्या लिखेंगे, interest on loan charged from Charu. फिर सेम वही फॉर्मूला है, इंटरेस्ट इंटू में रेट इंटू में टाइम। तो बेटा यहाँ शॉर्ट में लिख देते हैं इंटरेस्ट ऑन लोन। लोन था कितना, वन लाख रुपीज़ का, है ना। कितने में क्वेश्चन देख लेते हैं बेटा, लोन कितने का है, वन लाख रुपीज़ का, इंटू में रेट कितना है सिक्स परसेंट, टाइम कितना है बेटा सिक्स मंथ, कितना आ जाएगा जो हम चारू से चार्ज कर सकते हैं थ्री थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो हम यहाँ लिख देंगे बेटा थ्री थाउजेंड रुपीज़।
हम चारू से इंटरेस्ट कितना चार्ज कर सकते हैं? थ्री थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, तो आप यहाँ देखेंगे बेटा ये जो पैसा आएगा और जाएगा तो ये कहाँ पे आएगा? सीधा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर ही हो गई सारा काम। तो मार्च थर्टी वन को, कब? मार्च थर्टी वन को, क्योंकि जिस दिन सेशन एंड होगा प्रॉफिट में ही तो वो पैसा आएगा या प्रॉफिट से ही वो पैसा जाएगा। तो मार्च थर्टी वन हमने लोन लिया हुआ था दो पार्टनर से, तो उन्हें पैसा देना पड़ेगा, तो पैसा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से ही जाएगा। तो profit and loss account debit to interest on partners loan account करेंगे। कितना बेटा? पंद्रह हज़ार रुपये देने हैं, ये प्रॉफिट में से पैसा निकाल कर दे दिया जाएगा। Being interest on loan paid to partners, being interest on loan, बेटा पे कब करना है ये तो दस अप्रैल को, बट यहाँ इसमें भी पैसा निकाल कर रख लिया जाएगा। Interest on loan transfer from profit and loss account. और बेटा लास्ट एंट्री होगी मार्च थर्टी वन की, हमारे पास इंटरेस्ट ऑन लोन का पैसा आएगा भी तो सही, हमने भी तो किसी को लोन दे रखा है तो वो पैसा देकर भी जाएगा, चारू से पैसा आएगा तो वो पैसा इसके अंदर लिख देंगे, प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफ़र कर देंगे। वो कितना आएगा हमारा? थ्री थाउजेंड रुपीज़। बीइंग करके, being interest on loan transfer to profit and loss account. ठीक है, अब करेंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो यहाँ दिया गया है अतुल, जेठा और तारक पार्टनर्स हैं। कैसे? इक्वल पार्टनर्स दिए गए हैं। Jetha was given loan by the firm. Jetha को पैसा दिया है, किसने दिया है? फर्म ने पैसा दिया है। एक जुलाई दो हज़ार बाईस को जेठा लाल, सॉरी, जेठा को पैसा दिया किसने? फर्म ने पैसा दिया है। कितने? छः लाख रुपए। सेशन कब खत्म हो रहा है बेटा? थर्टी फर्स्ट मार्च को। तो जर्नल एंट्री पास करनी है। अगर what journal entry will be pass if, पहले rate of interest is not agreed, अगर बेटा इंटरेस्ट के बारे में कोई डिस्कशन नहीं हुआ है तो क्या होगा? जो फर्म ने एक पार्टनर को लोन दिया है तो क्या फर्म उसे इंटरेस्ट चार्ज कर सकता है अगर बात पहले से नहीं हुई है तो? सेकंड नंबर पे रेट अगर दस परसेंट से चार्ज हुआ है तो। तो बेटा पहली बात आपको पता है कि अगर फर्म ने किसी पार्टनर को लोन दिया है और वहाँ पे बात नहीं हुई इंटरेस्ट की तो बेटा चार्ज भी नहीं कर सकते फर्म से। ये बात क्लियर है? तो यहाँ लिखेंगे फर्स्ट नंबर पे Solution number thirteen, solution number thirteen, ठीक है। तो लिखा जाएगा क्या, interest will not be charged, interest case number one में interest will not be charged, hence, क्यों? क्योंकि बेटा पार्टनरशिप डीड के बिना आप इंटरेस्ट चार्ज नहीं कर सकते, hence no entry will be passed. तो बेटा कोई एंट्री पास कर ही नहीं सकते, जब हम पैसा रिसीव ही नहीं करेंगे तो एंट्री किस बात की होगी, ये बात क्लियर है। सेकंड केस में जहाँ पर इंटरेस्ट चार्ज करना है दस परसेंट के हिसाब से, तो लिखेंगे इंटरेस्ट ऑन जेठास लोन। तो फॉर्मूला तो पता ही है क्या, लोन इंटू में रेट इंटू में टाइम। तो बार बार इस फॉर्मूले को लिखेंगे, ऐसे कैसे भूल जाएंगे हम लास्ट तक, तो लिखते जाइए लोन इंटू में रेट इंटू में टाइम। तो जेठा जी को लोन दिया कितना था, छः लाख रुपए का, सिक्स लाख रुपीज़ का। किस रेट के हिसाब से, टेन परसेंट, ये तो डिसाइडेड था। टाइम, टाइम कितना था, नाइन मंथ। वो कैसे, जुलाई से बेटा काउंट करेंगे मार्च तक, तो नाइन मंथ आएगा। तो ये अमाउंट कितनी आएगी, फोर्टी फाइव थाउजेंड हमें जेठा से चार्ज करने हैं जो हमने उन्हें लोन दिया है। इसकी एंट्री पास करेंगे, एंट्री करेंगे जब सेशन एंड होगा। सेशन एंड कब होता है, मार्च में, तो लिखेंगे twenty thirteen. I think given है यहाँ पे ईयर, बिल्कुल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री लिखा जाएगा, यहाँ पे दिया गया है ट्वेंटी ट्वेंटी टू था, तो twenty twenty three March thirty one. यहाँ लिखेंगे क्या, interest on loan account debit to, क्या लिखा जाएगा, टू। ये लोन का पैसा किससे आ रहा है बेटा, जेठा से, तो to Jetha's capital account, Jetha's capital account being करके क्या लिखेंगे, interest on loan to Jetha is due. वो कितना कैलकुलेट किया था हमने, फोर्टी फाइव थाउजेंड।
ठीक है, अब करेंगे हम question number fourteen. Question number fourteen में दिया गया है कि पारुल, परेश और राहुल पार्टनर्स एक फर्म में, firm gave loan to Rahul. यहाँ पे फर्म ने एक पार्टनर को लोन दिया है, कब दिया है? एक फरवरी 2022 को, सिक्स लाख रुपीस का। Interest was agree to be charge six percent per annum. Interest was paid by cheque. तो बेटा ये जो पैसा जाएगा वो बैंक से जाएगा। अप टू फरवरी 23, बेटा एक फरवरी को तो लोन दिया है एक पार्टनर को, और फरवरी के महीने तक का ही, यानी कि एक महीने का ही लोन है। By Rahul on fifth March twenty twenty three को पेमेंट करनी है, बेटा एक महीने की पेमेंट करनी है जो लोन था। Balance was to be paid by him. तो उसने पैसा किसको दिया? फर्म को। फर्म ने उसको लोन दिया था, तो फर्म उसको उसे क्या करेगी? चार्ज करेगी इंटरेस्ट। ठीक है, बाकी अभी पे नहीं हुआ एक महीने का, एक महीने का हो गया, जर्नल एंट्री पास करनी है। स्टार्ट करते क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सॉल्यूशन। तो हम यहाँ देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के सॉल्यूशन की तरफ। तो जर्नल एंट्री का फॉर्मेट आपने बना लिया है, ठीक है, अब बना लिया है, स्टार्ट करते हैं इसका सॉल्यूशन। तो सबसे पहले तो पैसा आएगा या जाएगा? हाँ बेटा, पैसा आएगा। कब आएगा? पाँच तारीख को, क्योंकि पाँच तारीख को यानी कि पाँच मार्च को, तो यहाँ लिखेंगे twenty twenty three March five को पैसा आएगा। किस चीज़ का? इंटरेस्ट का, जो हमने पैसा दिया था लोन के तौर पर, किसको? एक पार्टनर को, राहुल को पैसा दिया था, तो इंटरेस्ट पे करेगा पाँच तारीख को। तो बैंक अकाउंट डेबिट टू, किससे इंटरेस्ट मिल रहा है? पार्टनर से, तो इंटरेस्ट ऑन राहुल्स लोन, ठीक है, फिर being interest on loan paid by Rahul up to the date that is कब? मार्च फाइव। तो बेटा उसने इंटरेस्ट भरा है राहुल ने पाँच मार्च तक का। अब वो कितना आता है वो कैलकुलेट करेंगे, कहाँ पे? वर्किंग नोट में। तो आप यहाँ देखेंगे वर्किंग नोट बनाएंगे बेटा यहाँ पे, तो वर्किंग नोट यहाँ स्टार्ट करेंगे और क्या लिखा जाएगा? जो हमें चार्ज करना है, ठीक है, तो क्या लिखेंगे? Interest on loan till fifth March.
लोन कितना था? पहली बात तो फॉर्मूला लिख दो जल्दी से, लोन इंटू में रेट इंटू में टाइम, लोन इंटू में रेट इंटू में टाइम। लोन कितना था? सिक्स लाख रुपीस, ठीक है। रेट क्या है? सिक्स परसेंट, और टाइम कितना है बेटा? वन मंथ, क्योंकि फरवरी को लिया था, पाँच मार्च को कर दिया, तो एक ही महीना तो है, वन बाय टू। इसको कैलकुलेट करेंगे तो एक महीने का कितना आ गया इंटरेस्ट? थ्री थाउजेंड। और सेशन बेटा मार्च में ख़त्म हो रहा है, तो अभी मार्च का एक महीने का भर दिया तो एक महीने का ही तो रह गया, मार्च से मार्च थर्टी फर्स्ट तक का, तो रिमेनिंग कितना रह गया? वो भी कितना रह गया? थ्री थाउजेंड। तो एक महीने का थ्री है तो नेक्स्ट मंथ का भी क्या होगा? थ्री। तो लिखेंगे interest on loan for remaining period, बचे हुए पीरियड का भी बेटा कितना होगा? थ्री थाउजेंड रुपीज़ ही होगा, ठीक है। अब एंट्री करेंगे भाई, इंटरेस्ट हमें पता लग गया कितना आ गया, थ्री थाउजेंड, तो यहाँ लिख देंगे थ्री थाउजेंड पे कर दिया किसने? राहुल ने पे कर दिया फर्म को। जब फर्म को पे किया, कब किया गया? फाइव मार्च को पे किया, तो फर्म के पास पैसा आ गया, राहुल ने लोन के ऊपर इंटरेस्ट का पैसा पे किया है। फिर मार्च थर्टी फर्स्ट को यहाँ लिखेंगे, मार्च थर्टी फर्स्ट को जो पैसा बच गया है तो क्या लिखेंगे? Rahul's capital account debit to, यहाँ लिखा जाएगा interest on loan to Rahul account, वो भी कितना बचा हुआ है? थ्री थाउजेंड, यहाँ पर भी लिखा जाएगा three thousand being interest on loan charged, being interest on loan charged, ठीक है, जो चार्ज किया जाएगा। और लास्ट ये पैसा कहाँ से जाता है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से ये पैसा जाता है। तो यहाँ लिखेंगे मार्च थर्टी फर्स्ट को किस चीज़ का पैसा बेटा? इंटरेस्ट ऑन लोन का पैसा। तो interest on loan account debit to क्या लिखेंगे? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। अब अगर हमने किसी और से पार्टनर से लोन लिया होता तो हमारे पास ही पैसा जाता, तब हम एंट्री करते profit and loss account debit to interest on loan. But यहाँ हमारे पास पैसा आ रहा है, पैसा आ रहा है three thousand due, three thousand जो आ चुका है, टोटल कितना पैसा आएगा बेटा इंटरेस्ट का? सिक्स थाउजेंड, ठीक है। बीइंग क्या लिखेंगे, पैसा आएगा तो being interest on loan to Transfer to बेटा, not interest on loan transfer to profit and loss account, ठीक है।